किसानों की आय नकारात्मक हुआ है, सकारात्मक की जगह नकारात्मक हुआ है आपकी नीतियों से। उत्पादन भी एक लाख टन घटा है दस सालों में। लेकिन आप मुख्यमंत्री हैं और हम चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं, तो सवाल तो मैं मुख्यमंत्री से ही करूंगा। आपको क्यों पीड़ा होती है Bihar की जनता को सवाल का जवाब देने में?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। मुख्यमंत्री जी अपने हिसाब से अपना कोई भी Bihar में जगह चुन ले और वहां से चुनाव लड़ ले, Bihar की जनता आपको आपकी हैसियत दिखा देगी। Bihar की जनता बता देगी कि आपसे, आपके ऊपर से Bihar की जनता का भरोसा अब उठ चुका है। ये सारी बातें Bihar के पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह का कहना है। दरअसल बीते दिनों जननायक कर्पूरी ठाकुर के पुण्यतिथि पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करने पहुंचे थे और जब मीडिया कर्मियों ने उनसे सुधाकर सिंह पर सवाल पूछा तो मुख्यमंत्री ने टपाक से जवाब दिया और कहा कि उनको तो कुछ पता ही नहीं है, वो अगर बोलेंगे नहीं तो पार्टी वाला उनको नोटिस कैसे लेगा, पार्टी वाला नोटिस लेगा, इसीलिए वो बोलते हैं। वो पार्टी के नेता हैं और हम जनता के नेता हैं। जनता सब जानती है, जनता ही मालिक है। इन सब बातों पर अब सुधाकर सिंह ने जवाब दिया है। और सबसे पहले आपको बताया, सुधाकर सिंह ने एक लंबा चौड़ा चिट्ठी लिखा था, पत्र लिखा और पत्र लिखकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जवाब दिया। और इतना ही नहीं, अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर सुधाकर सिंह हमलावर होते हुए कहते हैं कि आपके ऊपर से जनता का भरोसा उठ चुका है, आप एक, एक ही राग अलापते रहते हैं। अगर आपके खिलाफ कोई बोलता है तो आप उसको कहते हैं कि आपको तो कुछ पता ही नहीं है, उनको तो कुछ पता ही नहीं है, उसके ज्ञान पर आप सवाल खड़ा कर देते हैं। मैं आपको खुला चैलेंज देता हूं, आप Bihar क्या कोई, कोई भी जगह उठा लीजिए, किसी भी जिले से आप में आप चले जाइए, कहीं से भी आप चुनाव लड़ लीजिए, आपको जनता आपकी हैसियत दिखा देगी। क्या कुछ कह रहे हैं सुधाकर सिंह, किस प्रकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमलावर होते हैं, आपको छोड़े जाते हैं उनकी पूरी बातों के साथ।
कल माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा बयान दिया गया कि Bihar में कृषि क्षेत्र के बारे में, कृषि क्षेत्र में काफ़ी विकास हुआ है। किसी को पता है क्या? आप सभी जानते हैं कि आपके जो सरकारी जो आंकड़े, विभागीय आंकड़े हैं, उस आंकड़े में आपने विश्वास दिलाया था Bihar की जनता को कि कृषि रोड मैप दो और तीन में तीन लाख करोड़ खर्च करने के बाद उत्पादन दो गुना होगा एवं किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी। दस साल के बाद भी आपके जो विभागीय आंकड़े और सरकारी आंकड़े हैं वो कहते हैं किसानों की ना आय बढ़ी। मेरा तो मानना है कि किसानों की आय नकारात्मक हुआ है, सकारात्मक की जगह नकारात्मक हुआ है आपकी नीतियों से। उत्पादन भी एक लाख टन घटा है दस सालों में। लेकिन आप मुख्यमंत्री हैं और हम चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं, तो सवाल तो मैं मुख्यमंत्री से ही करूंगा। आपको क्यों पीड़ा होती है Bihar की जनता को सवाल का जवाब देने में? आप जवाब की जगह नए सवाल उठा रहे हैं कि बयान देने से आप पार्टी के नेता हो सकते हैं, जनता के नेता नहीं हो सकते। इससे बड़ा आश्चर्यजनक क्या होगा? मैं चुना हुआ जनप्रतिनिधि हूँ, खासतौर से एनडीए के खिलाफ जो कैंडिडेट आपने लड़ाया था उसको मैं चुनाव हराकर जीत के आया हूँ सदन में। आप स्वयं चुनाव नहीं लड़ते, आपको तो Bihar की जनता पे भरोसा होता तो सत्रह सालों से चुनाव आप लड़ना बंद कर चुके हैं। और इतना ही लगता है कि बहुत अच्छा आप काम करते हैं तो अपने पसंद का इलाका चुन करके चुनाव लड़ना चाहिए आने वाले चुनाव में, जिससे पता तो चल सके कि आपके जो नीतियों नीतियाँ जिन नीतियों पे आप चल रहे हैं, Bihar को विकास का जो झांसा देने का काम कर रहे हैं, उससे लोगों को पता चल सके। मुख्यमंत्री जी, कौन ऐसा मेरा सवाल है जो आपकी समझ में नहीं आ रहा? कृषि क्षेत्र में कोई भी अगर आपकी उपलब्धि हो तो उसको बताने में आपको हर्ज क्या है? नहीं तो मैंने कहा भी कि कृषि रोड मैप दो थ्री की जांच करवा ली जाए कि क्या प्रगति है उस पर, लेकिन आज तक कोई भी विभागीय कार्रवाई कृषि विभाग के द्वारा और आपके स्तर पर नहीं किया गया। आप चौथे कृषि रोड मैप की बात की चर्चा करने लगे, कोई बात नहीं, आप मुख्यमंत्री हैं, आपका अधिकार है आप चौथा कृषि रोड मैप लाने के लिए, लेकिन यह बात को स्वीकार कर लेना चाहिए मुख्यमंत्री जी कि आपके नीतियों से Bihar के किसान बर्बाद हो चुके हैं। Bihar में आपके पास कोई नीति स्पष्ट नहीं है। आप Bihar विधानसभा में मेरे द्वारा पेश किया गया कृषि बिल, मंडी कानून, निजी विधेयक पिछले सत्र में आपने चर्चा नहीं होने दिया। मैं तो आमंत्रित करता हूं स्वस्थ बहस के लिए।